मनुष्यों से सावधान रहो, वे तुम्हें अदालतों के हवाले कर देंगे और अपने सभागरहों में तुम्हें कोडे लगाएंगे तुम मेरे कारण, शासकों और राजाओं के सामने पेश किये जाओगे जिससे मेरे विशय में तुम उन्हें और घैर यहुदियों को साक्ष दे सको जब वे तुम्हें अदालत के हवाले कर रहे हूँ तो यह जिंता नहीं करोगे कि हम कैसे बोलेंगे और क्या कहेंगे समय आने पर तुम्हें बोलने को शब्द दिये जाएंगे क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो बलकि पिता का आत्मा है जो तुम्हारे द्वारा बोलता है भाई अपने भाई को मृत्यू के हवाले कर देगा और पिता अपने पुत्र को संतान अपने माता पिता के विरध उठ खड़ी होगी और उन्हें मरवा डालेगी मेरे नाम के कारण सब लोग तुम से बैर करेंगे किन्तु जो अंत तक धीर बना रहेगा उसे मुक्ति मिलेगी